दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दुनिया के सबसे ताकतवर फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के बारे में बताऊंगा। वैसे तो सिर्फ चार ही ऐसे फाइटर एयरक्राफ्ट अब तक बनना संभव हो पाया है, लेकिन कई सारे ऐसे देश भी है जो फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को आइदर बना रहा है या फिर बनाने का प्लान के तहत काम कर रहा है। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दुनिया में जो फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट ऑपरेशनल है उनमें कौन सा एयरक्राफ्ट सबसे ताकतवर है उसके बारे में तो बताऊंगा ही, साथ में कौन कौन सा देश आने वाले भविष्य में ऐसे एयरक्राफ्टों को निर्माण करने का इरादा रख रहा है उसके बारे में भी जानकारी दूंगा। तो डिटेल में इन विषयों के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, अब तक दुनिया में सिर्फ तीन देशों को ही फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को डेवलप करके अपने बेड़े में ऑपरेशनली शामिल करने का सक्सेस मिला है। इन तीन देशों में सबसे पहले नाम आता है अमेरिका का, जबकि अमेरिका के बाद चाइना और रशिया ने भी रिसेंटली फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को डेवलप किया है। दोस्तों, सबसे ताकतवर फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के बारे में हम जानने से पहले चलिए थोड़ा जान लेते हैं कि एक एयरक्राफ्ट को फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट बनने के लिए उसमें क्या क्या खासियत होना चाहिए। दोस्तों, किसी भी एयरक्राफ्ट को फिफ्थ जनरेशन के होने के लिए सबसे महत्वपूर्ण है उसके स्टेल्थ फीचर। मतलब एयरक्राफ्ट को ऐसा होना चाहिए कि दुश्मन के रडार के द्वारा इसे आसानी से पकड़ा ना जा सके। जबकि इसके अलावा एयरक्राफ्ट को मल्टी फंक्शनल मतलब मल्टी रोल का भी होना चाहिए। मतलब ये एयरक्राफ्ट हवा से हवा, हवा से जमीन और हवा से समुद्र में अपने दुश्मनों को तबाह करने का ताकत रख सके। इसके अलावा एयरक्राफ्टों को बिना आफ्टर बर्निंग के सहारे सुपरसोनिक रफ्तार में उड़ने का क्षमता से लैस होना चाहिए। मतलब इसके इंजन सुपर क्रूजर होना चाहिए। इसके अलावा एयरक्राफ्ट सुपर मैन्यूवरेबल और बेहतरीन एवियोनिक सिस्टम से लैस होना चाहिए। इवन कई कई क्षेत्रों में तो इन एयरक्राफ्टों में ऐसे कंप्यूटिंग सिस्टम होना चाहिए जो हवा में उड़ने के दरमियान ही डेटा को प्रोसेस और डेटा को अन्य सिस्टमों में ट्रांसमिट भी कर सके। और दोस्तों, इसके अलावा एयरक्राफ्टों के और एक बेहतरीन फीचर इसमें इस्तेमाल होने वाला रडार होना चाहिए। मतलब इसमें एक ऐसा रडार चाहिए जो दुश्मन को डिटेक्ट नहीं बल्कि दुश्मन की इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम से भी अपने आप को बचा सके। और इन सभी फीचरों से लैस फाइटर एयरक्राफ्टों को ही हम एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट कहेंगे। दोस्तों, अगर एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट का बात हो रहा है तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अब तक दुनिया में सर्व होने वाले चार फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों में सिर्फ दो ही फाइटर एयरक्राफ्ट है जिसे हम करंट सिचुएशन में एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट कह सकेंगे। दोस्तों, अब चलिए सबसे ताकतवर फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के बारे में जानते हैं। दुनिया में अब तक बना हुआ फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों में सबसे ताकतवर है अमेरिका के एफ ट्वेंटी टू। दोस्तों, अमेरिका के एफ ट्वेंटी टू को दुनिया का सबसे पहला फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट का दर्जा भी मिला हुआ है। जब पूरा दुनिया फोर्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को ही निर्माण करने में मुशक्कत कर रहा था, तभी अमेरिका के तरफ से फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के ऊपर रिसर्च एंड डेवलपमेंट शुरू किया गया और 1997 में अमेरिका के द्वारा एफ ट्वेंटी टू के नाम पे दुनिया के सामने पहला फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को लाया गया। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं, अमेरिका के ये फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट जहां पे 1997 में अपना फर्स्ट फ्लाइट भरा तो वहीं पे इन एयरक्राफ्टों को 2005 में ही अमेरिकी बेड़े में ऑपरेशनल करना संभव हो पाया। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के टेक्नोलॉजी को अमेरिका के द्वारा इतना सीक्रेट रखा गया कि अमेरिका इन एयरक्राफ्टों को अपने करीब से करीब तरीन एलाई को भी नहीं बेचा। इवन एफ ट्वेंटी टू की एकमात्र यूजर अमेरिका ही है और इसके टेक्नोलॉजी को इतना अधिक संरक्षित किया गया है कि कई कई बार यह भी अफवाह फैला कि अमेरिका ने एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के बाद इसके टेक्नोलॉजी के रिलेटेड मतलब research and development related data को ही तबाह कर दिया ताकि ये चोरी ना हो जाए। दोस्तों, इस लिस्ट में दूसरे नंबर पे नाम है रशिया के सुखोई एस यू फिफ्टी सेवन का। वैसे अगर देखा जाए तो दुनिया में जो चार फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट अब तक बन चुका है उनमें सबसे आखिर में बनने वाला फाइटर एयरक्राफ्ट रशिया के सुखोई एस यू फिफ्टी सेवन ही है, लेकिन फिर भी इन एयरक्राफ्टों में कुछ ऐसे फीचर्स है जिसके वजह से ये एफ ट्वेंटी टू के बाद दूसरा पोजीशन में आता है। आप लोगों में से कई लोगों के मन में यह भी सवाल हो सकता है कि एफ ट्वेंटी टू को मैं दूसरे पोजीशन में क्यों नहीं रखा। तो दोस्तों, इसके बारे में मैं आप लोगों को वीडियो में आगे बताऊंगा। पर अगर सुखोई एस यू फिफ्टी सेवन को देखे तो दोस्तों इसे रशिया के सुखोई कॉर्पोरेशन के तरफ से अमेरिकी एफ ट्वेंटी टू को काउंटर करने के लिए ही निर्माण किया गया। देखा जाए तो रशिया अमेरिका से काफी पीछे है, लेकिन फिर भी कई सारे ऐसे वेस्टर्न देश है जो फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण करता है और रशिया के साथ टक्कर लेने का प्रयास भी कर रहा है। उन देशों से एटलीस्ट रशिया फिलहाल आगे है। रशिया के Sukhoi S U fifty seven twin engine single seated multi role air superiority stealth fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्ट है और दोस्तों इन एयरक्राफ्टों में अभी भी कई सारे कमियां हैं। बेसिकली अगर देखें तो सुखोई 57 को एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं कहा जा सकता क्योंकि इसमें अब तक एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के इंजन का इस्तेमाल नहीं हुआ। दूसरी तरफ इन एयरक्राफ्टों के इंजन को लेके भी रशिया के द्वारा काम किया जा रहा है और संभावित 2024 तक इन एयरक्राफ्टों को रशिया के द्वारा एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट में तब्दील कर दिया जाए। दोस्तों, एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को अगर देखा जाए तो 2010 में रशिया के तरफ से पहली बार इन एयरक्राफ्टों का उड़ान भरा गया था, जबकि 2020 में ही रशिया इन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में सक्सेसफुली शामिल कर सका और वो भी अब तक एक ही एयरक्राफ्टों को शामिल किया गया है, जबकि माना जा रहा है कि इस साल और कुछ एयरक्राफ्ट आएगा, लेकिन रशिया फिलहाल बड़े मात्रा में 2024 से पहले इन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल नहीं करने जा रहा है। दोस्तों, लिस्ट के तीसरे नंबर पे नाम आता है लॉकहीड मार्टिन के एफ थर्टी फाइव। दोस्तों, ये दुनिया का एकमात्र सिंगल इंजन फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट है जो फिलहाल ऑपरेशनल है और ये एकमात्र ऐसा fifth generation fighter aircraft भी है जो एक्सपोर्ट मार्केट में भी अवेलेबल है, मतलब अमेरिका के एलाई देश इन एयरक्राफ्टों को खरीद सकता है। दोस्तों, F thirty five fighter aircraft को मैं सुखोई एस यू फिफ्टी सेवन से इसलिए पीछे रखा हूँ क्योंकि इन एयरक्राफ्टों में स्टेल्थ फीचर भी है और हाईली टेक्नोलॉजिकल इक्विपमेंट भी है, साथ में इसमें एक पावरफुल इंजन का भी इस्तेमाल किया गया है। लेकिन इन एयरक्राफ्टों के मैन्यूवरेबिलिटी एफ ट्वेंटी या सुखोई एस के जैसे इतना अधिक नहीं है कि ये सुखोई 35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के सामने डॉग फाइट में मतलब क्लोज कॉम्बैट में आसानी से जीत हासिल कर सके। दोस्तों मैन्यूवरेबिलिटी ही एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट के सबसे बड़े कमज़ोरी है। पर अगर देखा जाए तो एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को जितना अधिक इस्तेमाल किया गया है, शायद सुखोई एस हो या एफ़ ट्वेंटी टू हो, अब तक इतना अधिक इस्तेमाल नहीं हुआ है। और इन एयरक्राफ्टों में से अगर कोई भी एयरक्राफ्ट एफ़ थर्टी फाइव के बराबर के इस्तेमाल होता तो शायद इन एयरक्राफ्टों के खामियाँ भी अब तक दुनिया के सामने आ गया होता। एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को अमेरिका के द्वारा 2006 में फ़र्स्ट फ्लाई किया गया था, लेकिन इसे 2015 में ही अमेरिकी मरीन कोर में सबसे पहले शामिल करना संभव हो पाया। फ़िलहाल देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों को टोटल तीन वेरिएंट में तैयार किया गया है, जिनमें एफ़ थर्टी फाइव ए मतलब एयरफोर्स के वेरिएंट जिसे कन्वेंशनल टेक ऑफ़ और कन्वेंशनल लैंडिंग एयरक्राफ्ट कहा जाता है, जबकि एफ़ थर्टी फाइव बी जो कि एक वर्टिकल टेक ऑफ़ और लैंडिंग एयरक्राफ्ट है, और एफ़ थर्टी फाइव सी जो कि नेवल वर्जन मतलब कैरियर बेस्ड वर्जन है। इसके अलावा इसराइल के लिए एक special F thirty five fighter aircraft का निर्माण किया गया है, जो एफ़ थर्टी फाइव आई के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को अमेरिका के एयरफोर्स, नेवी और मरीन कोर के अलावा ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स, बेल्जियम के एयरफोर्स, डेनमार्क के एयरफोर्स, इजरायली एयरफोर्स, इटली के एयरफोर्स और नेवी, जापान के सेल्फ डिफेंस एयरफोर्स, नीदरलैंड के एयरफोर्स, नॉर्वे एयरफोर्स, पोलैंड और साउथ कोरिया के एयरफोर्स के अलावा साउथ कोरिया के navy, Singapore, Turkey, United Arab Emirates जैसे देशों के एयरफोर्स और यूनाइटेड किंगडम जैसे देश के एयरफोर्स और नेवी के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों, ये चार ऑपरेशनल फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट में सबसे आखिरी में नाम आता है चाइना के जे ट्वेंटी का। वैसे अगर देखा जाए तो इन एयरक्राफ्टों में इतने सारे खामियाँ है कि अगर कोई देश फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट को निर्माण करने में सक्सेस हासिल करता है तो मेरा मानना यह है कि चाइना के जे ट्वेंटी पांचवा पोजीशन में चला जाएगा। और ऐसे एक एक करके देश जब फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण करेगा तो चाइना का ये एयरक्राफ्ट इतना पीछे चला जाएगा कि शायद टॉप टेन में भी इसका जगह ना बने। फ़िलहाल दुनिया में चार एयरक्राफ्ट है बोल के चाइना के जे ट्वेंटी को भी इस लिस्ट में जगह मिला है। दोस्तों जे ट्वेंटी को अगर देखा जाए तो इसे चाइना के चेंगडू कॉर्पोरेशन की तरफ़ से निर्माण किया गया है और ये भी twin engine single seated heavy aircraft के कैटेगरी में आता है। दोस्तों, फ़िलहाल इस एयरक्राफ्ट को भी एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं कहा जा सकता क्योंकि ये एयरक्राफ्ट एफ़ ट्वेंटी टू के जैसे फुल्ली स्टेल्थ नहीं। पर दोस्तों, ये रशियन सुखोई एस से भी स्टेल्थ के मामले में काफ़ी पीछे है। सुखोई एस तो अपने खाली इंजन के वजह से एक ट्रू स्टेल्थ एयरक्राफ्ट नहीं है और इंजन निर्माण होने के बाद ये इस खामी को भी पूरा कर लेगा, लेकिन जे ट्वेंटी जहाँ पे अपने इंजन के वजह से स्टेल्थ नहीं है तो वहीं पे इसके डिज़ाइन भी ऐसा है कि इसे कभी एक ट्रू स्टेल्थ एयरक्राफ्ट में तब्दील नहीं किया जा सकेगा। इन एयरक्राफ्टों में फोर्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के जैसे मैन्यूवरेबिलिटी के लिए कैनर्ड्स का इस्तेमाल किया गया है, जो बेसिकली एयरक्राफ्टों के रडर सिग्नेचर को इतना बढ़ा देता है कि चाहे एयरक्राफ्ट कितना भी स्टेल्थ हो, ये रडार में आसानी से पकड़ा जा सकता है। दोस्तों, चाइना की तरफ से जे ट्वेंटी एयरक्राफ्टों का फर्स्ट फ्लाइट 2011 में किया गया था और 2017 में चाइना इन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में ऑपरेशनली शामिल किया। पर अभी भी चाइना को जेट इंजनों के लेके जो मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, उस वजह से चाइना इन एयरक्राफ्टों को बड़े मात्रा में निर्माण तो कर रहा है, लेकिन कितना हद तक ये एयरक्राफ्ट दुश्मन के सामना कर सकता है, इसे लेके कई सारे सवाल भी है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं कि और कौन कौन सा देश फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण करने का प्रोसेस को आगे बढ़ा रहा है। तो दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट, चाइना और रशिया के अलावा कई सारे देश अपने फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के कॉन्सेप्ट में काम कर रहा है। इनमें चाइना और रशिया अपने पहले फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के बाद और प्रोजेक्टों में भी आगे बढ़ रहा है। चाइना के द्वारा जे ट्वेंटी के बाद जे थर्टी वन नामक एक फाइटर एयरक्राफ्ट में काम किया जा रहा है, तो वहीं पे Russia Sukhoi S U fifty seven के बाद हाल ही में दुनिया के सामने Sukhoi S U seventy five checkmate fighter aircraft को भी ला चुका है। दोस्तों, इन देशों के अलावा अगर देखा जाए तो भारत भी फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट में काम कर रहा है और भारत के प्रोजेक्ट को AMCA का नाम दिया गया है। दूसरी तरफ टर्की अपने T A I T F X नामक एक प्रोजेक्ट में काम कर रहा है। इसके अलावा इस लिस्ट में स्वीडन का भी नाम है, जिसके द्वारा फ्लाइक सिस्टम 2000 नामक एक कॉन्सेप्ट में आगे बढ़ाया जा रहा है, लेकिन स्वीडन इसे संपूर्ण करेगा कि नहीं या इससे पहले कोई और फाइटर एयरक्राफ्ट के कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाएगा, ये फिलहाल कंफर्म नहीं है। दोस्तों, स्वीडन के बाद नाम आता है ईरान का। रिपोर्टों के मुताबिक ईरान के द्वारा भी एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के ऊपर काम किया जा रहा है, लेकिन ईरान से ऐसे खबर ज्यादातर बाहर नहीं आता है बोल के इसके बारे में ज्यादा कुछ जानकारी नहीं है। दोस्तों, जापान के तरफ से भी एक फिफ्थ जनरेशन के fighter aircraft Mitsubishi X two का निर्माण किया गया था, लेकिन ये एक प्रोटोटाइप तक ही सीमित रहा और जापान इसका इस्तेमाल करके अब सिक्स जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट का निर्माण करेगा। और दोस्तों, इस लिस्ट में एक देश ऐसा भी है जिसे हम कंगला देश कहते हैं। आप लोग समझ गए होंगे कि मैं किस देश का नाम ले रहा हूँ और जिनको समझ में नहीं आया उनके जानकारी के लिए बता दूं कि ये है पाकिस्तान। पाकिस्तान के द्वारा भी प्रोजेक्ट अज़म के नाम से एक कॉन्सेप्ट को लॉन्च किया गया है, लेकिन जो देश अब तक अपने बलबूते पे एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाले एक पुर्जे तक को नहीं बना पाया, वो किस तरीके से फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट वो भी अपने दम पे बनाएगा, ये फिलहाल सोचने का विषय है। और दोस्तों, इस बात को सुन के अब कई सारे पाकिस्तानी जंग फाइटर जंग फाइटर नाम से चिल्लाना शुरू कर चुके होंगे, लेकिन उनके भी जानकारी के लिए बता दूं कि जंग फाइटर असल में पाकिस्तानी फाइटर नहीं बल्कि चाइनीज फाइटर है और खाली अपने देश में असेंबल करने को ही अगर अचीवमेंट माना जाता है तो ऐसा अचीवमेंट तो भारत 1960 के दशक से ही हासिल कर चुका था, जब भारत में मिग 21 और उसके बाद कई सारे अन्य फाइटर एयरक्राफ्टों को असेंबल किया गया था। तो दोस्तों, यह था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।